Hello guys, welcome back to my channel. So friends, कैसे हो आप सभी? Hope you all are doing well and staying safe. So guys, आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं question answer of our poem when you are old. तो चलिए गाइस फटाफट स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं question answer of our poem when you are old. And guys, ये क्वेश्चन आंसर करने से पहले प्लीज़ मेक इट श्योर कि आप इस पॉम की डिटेल्ड समरी वाली वीडियो देख कर आए हैं, बिकॉज अगर आप वो वीडियो देख कर आए होंगे तो क्वेश्चन आंसर करने में आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपना first question. Explain the rhyme scheme in the poem. इस पॉम में जो राइम स्कीम है हमें उसे एक्सप्लेन करना है। तो गाइस, इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि राइम स्कीम क्या होती है। ठीक है, तो राइम स्कीम होती है तुकबंदी। ठीक है, जिसे हम हिंदी में तुकबंदी कहते हैं ना, उसे ही इंग्लिश में हम कहते हैं राइम स्कीम। तो इसमें हमें पॉम की ऐसे याद तो होगी नहीं कि भाई उसमें क्या थी, तो उस पॉम को देख के पढ़ के देखते हैं कि उसमें क्या है। ये आप साइड में देखिए, एक सेकेंड। इस पॉम में तीन पैसेज हैं, तो तीनों पैसेज में एक एक सॉरी चार चार लाइन्स हैं। ठीक है, so first passage is when you are old. Guys, इसमें देखिए जो लास्ट वाला वर्ड है ना, लास्ट वाले वर्ड को देखें, स्लीप, बुक, लुक, डीप। तो जो स्लीप है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको समझाने के लिए लिख देती हूँ। यहाँ पे देखिए, फर्स्ट वाले लाइन में आपको क्या दिख रहा है, लास्ट वाला word sleep, then book, then look और डीप। तो ये देखो फर्स्ट लाइन क्या है, फर्स्ट पैसेज में चार लाइन्स है। When you are old and grey and full of sleep and nodding by the fire, take down this book and slowly read and dream of the soft look your eyes had once and of their shadows deep. ठीक है, तो ये है अपनी चार लाइन्स। इसमें ये देखिए गाइस, ला, लास्ट वर्ड्स देखिए, स्लीप, बुक, लुक, डीप। इसमें स्लीप को हम अगर ए स्लीप वर्ड किससे थोड़ा सा मैच हो रहा है, स्लीप हो गया डीप, स्लीप डीप, तुकबंदी बन रही है ना, और लुक और बुक। तो स्लीप को मार्क करो अपने, जैसे आप बुक्स पे निकाल सकते हो अपने, ठीक है, साथ साथ वहाँ पे मार्क कर सकते हो। इसको कर दो ए से, ए, इसको कर दो बी, ए और बी। तो स्लीप के जैसा क्या है, डीप, इसको भी ए कर दो, और बुक के जैसा क्या, लुक, बी। तो इसमें क्या बन गया, स्लीप मैच हो रहा है डीप से, बुक मैच हो रहा है लुक से। तो इसमें क्या हो जाएगा, ए बी बी ए। समझ आया? दोबारा से देखो, स्लीप, लास्ट वर्ड्स देखो अपनी लाइन, जो ये चारों लाइंस दिख रही है इसमें जो लास्ट वर्ड्स हैं उनको देखो, स्लीप, बुक, लुक, डीप, ठीक है, ये देख गया। अब इसमें देखो जो फर्स्ट वाली लाइन है स्लीप, इसका जो ल-, ये वर्ड है स्लीप, जिसमें जो लास्ट वर्ड है स्लीप, ये किससे मैच हो रहा है? डीप से। बुक मैच हो रहा है लुक से। मैच इन द सेंस तुकबंदी बन रही है, ठीक है। तो उसमें स्लीप को अगर हम ए मार्क करते हैं, ए से अगर डिनोट करते हैं ए, तो बुक को करेंगे क्योंकि स्लीप और बुक तो मैच हो नहीं रहे, तो ए बी बी ए, समझ आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट स्टैंजा। तो इसमें फर्स्ट में क्या बना अपना, when you are old is a short lyric of 12 lines. जो अपनी पॉम है व्हेन यू आर ओल्ड, जो इसमें 12 लाइन्स हैं, ठीक है। The poem has 3 stanzas of 4 lines each. इसमें 3 स्टेंजाज हैं जिसमें हर एक में, हर स्टेंजा में चार चार लाइन्स हैं, ठीक है। The rhyme scheme of the poem is A B B A. ये किस चीज़ की है? अपने फर्स्ट पैराग्राफ की जो अभी हमने देखा। ए बी बी ए कैसे बनी? Sleep A, book B, look का बी, क्योंकि बुक और book look B B match हो गई, ठीक है। उन सेम वाले पे सेम लिखना है हमें, ठीक है। ए बी बी ए यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पैराग्राफ, ये देखो नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या दिख रहा है हमें? ग्रेस, ट्रेस, यू, फेस। तो ग्रेस को हम मार्क करेंगे। गाइस इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें भी हमें ए और बी मार्क नहीं करना, बिकॉज हमने फर्स्ट वाले पैराग्राफ में ए और बी यूज़ कर लिया ना, तो इसमें अपने नेक्स्ट अल्फ़ाबेट्स करेंगे सी और डी, ठीक है। ग्रेस को सी मार्क कर दो, फिर ग्रेस किससे मैच हो रहा है? फेस से, ठीक है। नेक्स्ट ट्रू और U, A, C D D C, समझ आ गया, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ इसमें भी क्या, क्या है? सी डी डी सी। आगे है E F F E. Third paragraph देखो, last words bars, flood, overhead, stars. Bars match हो रहा है स्टार्स से, फ्लड और ओवरहेड। तो बार्स को क्या मार्क करेंगे अब इसमें? पहले कहाँ तक हो चुका? डी तक हो चुका ना दो पैराग्राफ में। अब होगा ई और एफ मार्क करो, ई मार्क करो बार्स ई, फ्लड को एफ, फ्लड किससे मैच हो रहा है? ओवरहेड से, ओवरहेड को भी एफ कर दो और बार्स को कर दो E, E F F E. Alright, hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। और अगर अभी भी कोई डाउट रहता है तो मैंने अलग से एक राइम स्कीम की वीडियो बना दूंगी मैं, then you can, uh, watch that video also, ठीक है।
तो अपना ये क्वेश्चन हो गया। नाउ नेक्स्ट, इसको इरेज करूँ, रहने चलो। How does the poet use personification in the poem? Poet ने पर्सनिफिकेशन कैसे यूज़ की हमारी पोम में? अब, अब बात आती है पर्सनिफिकेशन क्या होता है। पर्सनिफिकेशन ये एक लिटरेरी डिवाइस है, लिटरेरी डिवाइस या फिर आप कह सकते हैं figure of speech. Figure of speech को हम हिंदी में जानते हैं अलंकार के नाम से। यस, जैसे इसमें पर्सनिफिकेशन है, पर्सनिफिकेशन को हिंदी में कहते हैं मानवीकरण अलंकार। उसमें क्या होता है, when human qualities are personified in non, non living things, ठीक है, लिविंग बीइंग की क्वालिटीज़ को किसी नॉन लिविंग थिंग के अंदर पर्सनिफाई किया जाता है तो वो होता है पर्सनिफिकेशन, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं। The poet has personified love in the poem. हमारी जो पोम है इसमें जो पोएट है इसने किस चीज़ का पर्सनिफिकेशन किया है, लव को पर्सनिफाई किया है, ठीक है। ही सेज that, वो कैसे किया अब इसमें एक्सप्लेन किया गया है। He says that when he, when his beloved grows old, जब उसकी जो प्रेमिका है वो बूढ़ी हो जाएगी, love will fly away from her, love उससे उड़कर दूर चला जाएगा। And hide himself among a crowd of stars, और अपने आप को जो सितारों के झुंड में छिपा लेगा। तो इसमें लव अपने आप को कैसे छिपा सकता है, क्योंकि छिपने का ये कुछ भी, कुछ भी एक्ट करने का किसके अंदर, किसके अंदर क्वालिटीज़ होती है, ह्यूमन बीइंग के अंदर। तो उसमें ह्यूमन बीइंग की क्वालिटीज़ को किसमें पर्सनिफाई किया गया है, लव में, ठीक है। तो ले लो screenshot. Done. Next question, how does Yeats nostalgically recall his lover? जो यीट्स हैं, जो अपने ऑथर हैं, वो किस प्रकार आतुर होकर, अ, अपने लवर को, अपने बिलेवेड को याद करते हैं। The poet recalls the days of his youth, वो अपने जवानी के दिनों को याद करते हैं। When his lover was beautiful, जब उसकी जो प्रेमिका है वो सुंदर हुआ करती थी, सुंदर थी, ठीक है। She was full of grace, वो आकर्षण से परिपूर्ण थी। Many people loved her beauty, बहुत से लोग उसकी सुंदरता को पसंद करते थे। But the poet was the only person who loved her pure soul, लेकिन जो हमारे पोएट थे वही एक अकेले ऐसे इंसान थे जो आ, अपने बिलिविड की पवित्र आत्मा से प्रेम करते थे, ना कि उनकी उसकी बॉडी से, ठीक है। Next is, हाँ, next question, who is referred to as his face, who is referred to as his face in the crowd of stars, किसके बारे में बात की गई है as his face in the crowd of stars, ठीक है। Um, the poet told his beloved to read his book when she is old. Poet बताते, कहते हैं, अपने बिलेवड को कहते हैं कि तुम जब बूढ़ी हो जाओगी तो आप मेरे उस बुक को पढ़ना, उसमें जो पॉम्स हैं उनको पढ़ना, और फिर तुम्हें पता लगेगा कि कौन तुम्हें, तुम्हें सच्चा प्रेम करता था, ठीक है। तो then she will remember how love has gone away, how Um, <coughs> sorry, then she will remember how love has gone away and disappeared from this world. फिर उसको याद आएगा, फिर वो याद रिमेंबर करेगी, वो याद करेगी कि, कि कैसे जो प्रेम है वो इस दुनिया से जा चुका है and disappeared from has gone away, वो दूर जा चुका है, and disappeared from this world, और संसार से डिसअपियर हो चुका है, गायब हो चुका है। And it has gone and hidden in the crowd of stars, वो जा चुका है और अपने आप वो जो लव है वो कहाँ छिप गया है, क्राउड ऑफ स्टार्स, सितारों के झुंड में छिप गया है। ठीक है, ले लो screenshot. Then next question, why does the poet call the soul of his lover a pilgrim? Poet ने अपनी जो लवर थी, जो उसकी बिलिविड थी, उसकी आत्मा को एक तीर्थ यात्री क्यों बोला है? Answer is the poet says that his beloved is beautiful. Poet कहते हैं जो उसकी प्रेमिका है वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है, इज ब्यूटीफुल, वो सुंदर है। एट द सेम टाइम और साथ साथ वो ये भी कहते हैं she has a pure soul, उसकी जो आत्मा है वो पवित्र है। The poet didn't love her body, poet को poet didn't love her body, he loved her soul which was as pure as a pilgrim. वो कहते हैं, पोएट कहते हैं कि उसको उसके अपनी बिलिविड की बॉडी से लव नहीं था, बल्कि उसकी पवित्र आत्मा से उसको लव था, because her soul was as pure as pilgrim, क्योंकि जो उसकी आत्मा थी वो के, uh, एक तीर्थ यात्री के समान पवित्र थी। ठीक है, next question, what does the poet ask the lady to do when she turns old? Poet क्या कहते हैं उस लेडी को, अपनी प्रेमिका को, अपने बिलिविड को, कि जब वो बूढ़ी हो जाएगी तो वो क्या करे? तो द आंसर इज, ये आंसर हमने पहले भी डिस्कस किया था कि वही करे, अपने उसके वो बुक्स पढ़ ले। ठीक है, the poet ask his beloved that when she is old, जब वो बूढ़ी होगी then she should take his book and read it sitting by the fire, वो फायर के सामने बैठ के उसकी बुक को बैठ के पढ़े। Then she will remember the only that only person, only the poet had true love for her. तभी उसको पता चलेगा कि दो जो अपना जो पोएट थे डब्ल्यू बी यीट्स, उनको ही अपनी उस प्रेमिका से एक सच्चा प्रेम था। ठीक है, तो ले लो स्क्रीनशॉट। डन। और last question, what will happen to the lady when she turns old? जब वो लेडी है जो उसकी प्रेमिका है, जब वो बूढ़ी हो जाएगी तो उसके साथ क्या होगा, तो मतलब उसकी कैसी सिचुएशन होगी। Answer is the poet tells his beloved that when she turns old she will have grey hair. वो कहते हैं कि जब तुम बूढ़ी हो जाओगी तो जब वो उसकी प्रेमिका बूढ़ी हो जाएगी तो वो क्या कैसा होगा, she will have grey hair, तो उसके जो बाल हैं वो सफ़ेद हो जाएंगे। Her eyes will be full of sleep, उसकी आंखें जो पूरे जिस नींद से भरी होंगी, जैसे होती है ना आलस से भरी हुई, बिल्कुल ऐसे। She will often sit by the fire and keep nodding, वो अक्सर उस भट्टी के आगे बैठी होगी, लाइक जो होती है ना फायर प्लेस घर में वैसा, तो उसके सामने बैठी होगी और ऐसे नॉडिंग मीन्स सिर हिला रही होगी, ऐसे ऐसे धीरे धीरे हिलते हैं ना जैसे बूढ़े लोग ऐसे, तो ऐसा कर रही होगी। ठीक है गाइस, ले लो screenshot. Done. So guys, that is all about this video, and if you have any doubt then feel free to ask me in the comment section. और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो then please hit the like button and don't forget to subscribe to my channel. मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और bell icon को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much for watching.